Shiv Thakare को आखिरकार कितनी परेशानियां हो रही हैं priyanka chahar choudhary से। प्रियंका चुप हो जाए तो भी प्रॉब्लम, प्रियंका बोले तो भी प्रॉब्लम, कल के टास्क में भी प्रॉब्लम, कल अर्चना और निमृत की फाइट में वो नहीं बोली तो भी प्रॉब्लम। चलिए बात करते हैं आखिरकार इस प्रॉब्लम की वजह क्या है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं Aditi शर्मा। तो कल दोस्तों हमने देखा कि प्रियंका ने निमृत और अर्चना की जो फाइट चल रही थी उसमें बिल्कुल भी पार्टिसिपेट नहीं किया और हमने ये भी देखा कि बाद में प्रियंका ने अर्चना को कहा कि अर्चना तुम गलत हो, अगर वो सही नहीं है तो तुम भी सही नहीं हो, क्योंकि इस तरीके की फाइट्स तुम करती आई हो। रोटियों के लिए लड़ना एक किस्म से प्रथा हो गई है तुम्हारे लिए इस बिग बॉस के घर में। तो यहाँ पर shiv thakare जो प्रियंका की चुप्पी थी उसको, अ, जो है जाकर बयां कर रहे हैं कन्फेशन रूम में बिग बॉस के सामने और कह रहे हैं ऐसा लग रहा है कि वो जो सहेली है, जो प्रियंका मैम है, वो सुधर गई है शायद, है ना। और प्रियंका को बोला गया था कि, अ, जो है दोस्तों, अ, अगर दोस्त गलत जा रहे हैं तो उन दोस्तों का साथ नहीं देना है, लेकिन ऐसा नहीं था कि अगर दोस्त गलत जा रहे हैं तो चुप हो जाओ। सबसे पहले तो ये लाइन एक्चुअली shiv thakare पर ज्यादा फिट होती है, क्योंकि जब जब हमने देखा है उनके दोस्त गलत गए हैं, चाहे उन्होंने गालियां दी हो, किसी का कैरेक्टर उछाला हो, मारपीट पर उतर आए हो, shiv thakare ने उनका साथ दिया है, उनको और ज्यादा मोटिवेट किया है ये चीजें करने के लिए, सराहा है उनको कि तुमने तो बहुत अच्छा कर दिया, ठीक है। और प्रियंका ने ये चीज कभी भी नहीं की। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो shiv thakare को प्रॉब्लम क्यों हो रही थी अगर प्रियंका चुप थी तो? क्योंकि उनको मुद्दा नहीं मिला। उस फाइट के दौरान shiv thakare की नजरें गड़ी थी सिर्फ और सिर्फ प्रियंका पे कि कब ये कोई एक शब्द बोले और फिर मैं कल की तरह सारे को साले बना के, है ना, टूट पड़ू एकदम। तो उनका अपना मुद्दा इस कहानी में नहीं बन पाया, इस निमृत और अर्चना की फाइट में नहीं बन पाया, तो भी वो तिलमिला गए। प्रियंका बोलती है तो उनको जो है वो इरिटेटिंग लगती है, बोलते हैं कितनी ऊंची आवाज है तो लाउड स्पीकर है, दूसरों के मुद्दे में कूदती है। जब कल उसने नहीं बोला तो ये इसने क्यों नहीं बोला, इसको तो ऐसा कहा गया था, है ना, चुप रहने के लिए नहीं कहा गया था। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं shiv thakare इस पूरे सीजन में अपनी ही स्टेटमेंट्स को कॉन्ट्राडिक्ट करते आए हैं, जिन्हें अगर गिनवाने बैठा जाए तो कई घंटे का अलग से एक शो बन सकता है। आप सभी को क्या है कहना दोस्तों, कमेंट्स में जरूर बताइए।